Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. So आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, सारी चीज़ों को यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ के साथ आपको मैं समझाने वाली हूँ। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना है because video का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, इसी तरीके से चाहते हैं चाहे रेलवे की वैकेंसीज आई, एसएससी, बैंक या किसी अदर डिपार्टमेंट की, उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट कर दी गई हैं, जिसके लिए आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clori.com, link उसका डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। सीधा गूगल पे जाना, टाइप कर लेना, जैसे मैंने टाइप किया है पहले नंबर पे ही साइट मिल जाएगी। जितनी भी रिसेंटली वैकेंसीज आई आप इसको चेक करके अप्लाई कर सकते हो। चलिए ज़्यादा टाइम में लेंगे, सीधा बात करेंगे रेलवे की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, सारी चीज़ों को यहाँ डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखना, प्यारा सा लाइक जरूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। इसी के साथ साथ आप मुझे Instagram, फेसबुक पेज पे फॉलो रखना, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, बहुत ही वैल्यूएबल पेजेस है। इसके अलावा मैंने आपके लिए एक नया चैनल बना दिया, मीत शर्मा चैनल, आप यूट्यूब में टाइप करना, पहले नंबर पे चैनल मिल जाएगा। इसमें आपको लेटेस्ट जॉब अपडेट जितने भी आते हैं रिसेंटली वो सारे देखने को मिलते ही है। इसके अलावा यहाँ पे हम बैच स्टार्ट कर रहे हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपका रहने वाला है, जो कि रेलवे की अपकमिंग वैकेंसी जैसे कि टीसी हो गया, आरपीएफ है, ग्रुप डी है, उसकी आपको फ्री में यहाँ तैयारी करवाई जाएगी। फ्री में नोटिफिकेशन पीडीएफ या फ्री में आपको स्टडी मटेरियल भी यहाँ प्रोवाइड किया जाएगा, तो इसको भी जरूर आप सब्सक्राइब कर लेना। फिलहाल हम बात कर रहे हैं रेलवे की लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है। रेलवे की तरफ से देखिए दो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आए हैं, दोनों का एक एक करके बात करेंगे, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है। वीडियो को लास्ट तक देखना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। सबसे पहले बात करें पहले नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें वैकेंसीज काफी टाइप की आउट हुई है। सबसे पहले अगर पोस्ट की बात करें तो सुपरवाइजर के लिए है, जिसमें कैटेगरी वाइज डिवाइड की हुई है वैकेंसीज। सैलरी की बात करें थर्टी थ्री थाउजेंड से वन लाख तक सैलरी आपकी रहने वाली है। इस वाली पोस्ट के लिए जिन भी कैंडिडेट ने देखिए ग्रेजुएशन डिग्री की हुई है रेलेवेंट डिसिप्लिन में, वो सारे कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये तो होगी पहली पोस्ट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इसमें सेकंड पोस्ट के बारे में, तो वो आपकी आई हुई है सुपरवाइजर के लिए ही है। ये अलग अलग डिसिप्लिन वाइज इन्होंने डिवाइड की हुई है। इसमें भी आपकी सैलरी सेम ही रहने वाली है। इस पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट ने इंजीनियरिंग की हुई है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इंजीनियरिंग डिप्लोमा किया हुआ है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिक में, मैकेनिकल में, वो अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। अगली पोस्ट की यहाँ पे बात करें, वो देखिए आ चुकी है आपकी मेंटेनर के लिए। यहाँ पे देखिए हर चीज़ आपको मैं डिटेल में समझा रही हूँ। इसमें टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट की वैकेंसीज भी हैं। इसके अलावा भी रेलवे का एक और नोटिफिकेशन है, उसके बारे में इसके बाद में बात करने वाले हैं। अब इसके लिए देखिए मेंटेनर के लिए जो वैकेंसीज है, यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड से सिक्सटी थाउजेंड आपकी सैलरी रहने वाली है। इस पोजीशन के लिए जिन भी कैंडिडेट ने टेंथ पास की है आईटीआई के साथ, वो कैंडिडेट इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Because tenth और आईटीआई के लिए भी मेरे पास कमेंट्स देखने को मिल रहे थे कि मैम अप्रेंटिसशिप की ही वैकेंसीज आती रहती है, तो यहाँ पे ये आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, वैकेंसीज आपके लिए आ चुकी है, अप्लाई आपको जरूर करना है, ठीक है, परमानेंट वैकेंसीज है। उसके बाद अगेन आपके लिए यहाँ सुपरवाइजर की वैकेंसीज है ट्रैक्शन ई एंड एम के लिए। इसके लिए जिन कैंडिडेट ने देखिए डिप्लोमा रेलिवेंट डिसिप्लिन में किया अप्लाई कर सकते हैं, थर्टी थ्री थाउजेंड से वन लाख तक सैलरी आपकी रहने वाली है। उसके बाद नेक्स्ट पोजीशन की बात करें maintainer traction E and M के लिए आउट हुई हैं। इसके लिए देखिए टेंथ पास और आईटीआई अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। अलग अलग डिसिप्लिन देखिए यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं, आपको अपने डिसिप्लिन को देखते हुए यहाँ पे इसके लिए अप्लाई कर लेना होगा। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें अगेन सुपरवाइजर ट्रैक के लिए है। इसके लिए जिन कैंडिडेट ने इंजीनियरिंग डिप्लोमा किया वो अप्लाई कर सकते हैं। मेंटेनर के लिए टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइजर वर्क्स के लिए बात करें, इसके लिए इंजीनियरिंग कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद अगेन मेंटेनर के लिए यहाँ पे आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें स्टोर असिस्टेंट स्टोर के लिए वैकेंसीज आउट हुई हैं, जहाँ पे सैलरी आप देख पा रहे हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से एट्टी थाउजेंड तक आपके यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। इसके लिए ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करना शुरू हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, नेक्स्ट पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे एचआर मतलब एचआर असिस्टेंट के लिए आउट हुई है, असिस्टेंट एचआर की पोजीशन के लिए। तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से एटी थाउजेंड सैलरी है। इसके लिए एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, कोई यहाँ पे रेलिवेंट डिसिप्लिन मेंशन नहीं है। आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में पास आउट किया है, आर्ट साइंस कॉमर्स किसी भी मतलब किसी भी डिसिप्लिन में आप अप्लाई कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट असिस्टेंट फाइनेंस के लिए सेम सैलरी है, लेकिन इसके लिए एलिजिबिलिटी देखिए यहाँ पे नाम से समझ में आ रहा है, अकाउंट असिस्टेंट की वैकेंसी है, इसके लिए बीकॉम एमकॉम वाले अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे देख लेते हैं, इसमें क्वालिफिकेशन मैंने आपको ऑलरेडी देखिए बता ही दी है। पोस्ट वाइज एज लिमिट देख लेते हैं, मिनिमम एज आपकी तो एटीन है, अप्लाई कीजिए। मैक्सिमम 28 प्लस रिलैक्सेशन मिल रहा है। एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को भी, ओबीसी को भी यहाँ पे देखिए मेंशन इन्होंने किया हुआ है, पाँच साल का ही रिलैक्सेशन मिला है, नॉर्मली तीन साल का मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच साल का है। एक्स सर्विसमैन के लिए अलग अलग कैटेगरी वाइज है, फीमेल कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स तक का है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स का रिलैक्सेशन है। अब देखिए ये रेगुलर वैकेंसीज आउट हुई है तो ऑफकोर्स इसमें आपका एग्जाम भी होने वाला है। ये जो पहला नोटिफिकेशन है इसमें आपका देखिए C B A T exam होने वाला है, मतलब कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा।
उसके बेसिस पे आपके यहाँ पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। इसके लिए टेंथ ग्रेजुएट और डिप्लोमा वाले अप्लाई देखिए कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ सेकंड नोटिफिकेशन जो कि रेलवे का ही है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रेलवे टीटीई के बारे में, जहाँ पे आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो, मेल फीमेल दोनों ही। यहाँ पे वैकेंसी आप देख पा रहे हैं ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर, मतलब टीटीई की पोजीशन की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, जहाँ पे 11,587 प्लस वैकेंसीज है। Age minimum 18 maximum 30 plus आपको रिलैक्सेशन मिल रहा है। ओबीसी के लिए तीन साल का, एससी एसटी के लिए पाँच साल का, अदर्स को एज पर नॉर्म्स मिलेगा। Tenth twelfth diploma candidate apply कर सकते हैं। इसके लिए एप्लीकेशन की फ़ी है, ठीक है, जो कि आपके फीमेल के लिए 250 रहेगी, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हैं, और रिजर्व के मेल कैंडिडेट के लिए भी 250 रहेगी, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हैं। अनरिजर्व के मेल कैंडिडेट की बात करें 500 है, चाहे आप किसी भी किसी भी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, आपकी फ़ी यहाँ पे डेफिनेटली रिफंडेबल ही रहेगी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे पहले अगर मैं प्रीवियस टाइम की बात करूँ, आप अगर फाइव टू सिक्स साल पहले भी की हुई अगर हम बात करें, तब फ़ी यहाँ पे सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ होती थी। लेकिन होता क्या था, काफ़ी सारे कैंडिडेट अप्लाई कर देते थे, सीबीटी एग्जाम के लिए पहुँच नहीं पाते थे। तो उसके बाद रेलवे ने क्या किया, जो भी रेगुलर वैकेंसीज होती है उसमें फ़ी अभी तक यही रह रही है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको रिफंडेबल रहेगी जब आप अपना सीबीटी एग्जाम दे देते हैं, बैंक चार्जेस कटने के बाद रिफंडेबल हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात करें आपका एग्जाम पैटर्न, यहाँ पे देखिए arithmetic, general awareness, intelligence, technical ability से रिलेटेड रहेंगे। 200 क्वेश्चंस आपके रहेंगे, देखिए 200 मार्क्स के, तो ये आपके लिए बेस्ट चांस है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखिए जो आपके क्वेश्चंस रहने वाले हैं किस टाइप के हैं वो भी आगे आपको समझाऊंगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम बात करें इसमें आपके कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन की बात करें, यहाँ पे पहले आपका सीबीटी होगा, physical test, medical document verification होने वाली है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। अब इस नोटिफिकेशन के लिए देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है शॉर्ट अपडेट। आप यहाँ से शॉर्ट अपडेट रीड कर सकते हैं। बात आती है इसके लिए अप्लाई कब से शुरू होगा। देखिए मैंने आपको रेलवे के दो नोटिफिकेशन बताए हैं। फर्स्ट वाले के लिए अप्लाई शुरू हो चुका है, अभी जाके आपको अप्लाई करना है, मैंने आपको लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। टीटी का भी सेकंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, वहाँ पे आप सारी इन्फॉर्मेशन रीड करके उसको बेस बना के आप तैयारी कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको पहले ही बताया, आप रेलवे की किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, किसी भी अपडेट की वेट करें, मैंने बहुत कुछ आपके लिए सोच रखा है कि आपको फ्री में तैयारी करवाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा होगा यूट्यूब में बहुत सारे चैनल्स हैं जो आपको पेड तैयारी करवाते हैं, लेकिन मेरा पूरी कोशिश है कि आपको जल्दी से जल्दी मैं बैच प्रोवाइड करवा पाऊँ। तो यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट से आपको तैयारी करवाई जाएगी, technical government job all over India पे भी। और जो हमारा सेकंड चैनल है मीत शर्मा, आप इसको यूट्यूब में टाइप करना, इसको भी अभी जाके सब्सक्राइब करना। दोनों में से जिस चैनल पे भी डिसाइड होगा उसमें तैयारी करवाई जाएगी, एक पे आपको जॉब अपडेट देखने को मिल जाया करेंगे।
टीटी का जो अपडेट है हमें इस मंथ देखने को मिल सकता है, कुछ ही दिनों में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है आगे इलेक्शन है, अब वैकेंसी डेफिनेटली आएंगी ही आएंगी और ये तो मोस्ट अवेटेड अपडेट है, काफ़ी टाइम से आया ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं आपके लिए अगली वीडियो डेफिनेटली लेके आऊँगी। हमारे दोनों चैनल को सब्सक्राइब रखना, चाहे आप रेलवे के अपडेट की वेट करें, एसएससी, बैंक या किसी अदर अपडेट की, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे। Thanks for watching.